हेलो गर्ल्स, आज हम आपके practical antennal grooming behaviour of cockroach को डिस्कस करेंगे। uh, मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से ये एक्सपेरिमेंट और क्यों परफॉर्म किया जाता है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ये जान लीजिए कि एंटीनल ग्रूमिंग का ऑब्जेक्टिव क्या होता है। किसी भी कोई भी एनिमल, जैसे हम कॉकरोच की स्टडी कर रहे हैं कॉकरोच पर, तो कॉकरोच एंटीनल ग्रूमिंग किस लिए करता है? तो प्राइमरी फंक्शन जो है कॉकरोच में ग्रूमिंग करने का वो है कि अपने सेंसरी ऑर्गन्स को क्लीन करना होता है। Same antennal grooming behaviour crickets, mantids और कॉकरोचेस में भी पाया जाता है। ये एक प्रकार का हेड जो है कॉकरोच का हेड और फोर लेग जो है उनका कोऑर्डिनेटेड मूवमेंट, मिला जुला मिलजुल कर किया जाने वाला मूवमेंट है, जिससे कि एंटीना को वो बेंड करके एंटीनल फ्लैजिलम को और अपने मुंह तक लेकर आ जाए, माउथ तक, जिससे कि माउथ से फिर उसको क्लीन किया जा सके एंटीना को। ओके, चलिए आगे। इस एक्सपेरिमेंट का ऑब्जेक्ट होगा आपका to demonstrate antennal grooming behaviour in cockroach. प्रदर्शित करेंगे आप कैसे कॉकरोच में एंटीनल ग्रूमिंग होती है, तो ये आपका ऑब्जेक्ट होगा। यहाँ पर मटेरियल रिक्वायर्ड आपको क्या है, एक एम्प्टी ट्रफ चाहिए, ग्लास ट्रफ होता है जिसके किनारे थोड़े ऊंचे होते हैं, वो चाहिए आपको, ग्लिसरीन चाहिए और एक जीवित कॉकरोच बड़े साइज का एडल्ट पेरीप्लानेटा अमेरिकाना चाहिए होगा। इस एक्सपेरिमेंट का प्रिंसिपल क्या है? प्रिंसिपल ये है कि कॉकरोचेस जिनके की लंबे लंबे लैसो लाइक एंटीने होते हैं, ये एंटीने फीलर्स का काम करते हैं। फीलर्स मीन्स जो एनवायरनमेंट में कोई भी या किसी भी ऑब्जेक्ट के टच में आते हैं या एनवायरनमेंट में, तो ये उसको फील कर सकते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट को, और ये बता सकते हैं या ये डिस्टिंग्विश कर सकते हैं, अलग-अलग कर सकते हैं कि कौन सी चीज़ उनके लिए फेवरेबल है जिसको टच किया है या कौन सी चीज़ उनके लिए अनफेवरेबल है। चलिए आगे। अब यहाँ पर अब ऑब्जर्वेशन हम कैसे लेंगे? जब कॉकरोच एंटीनल ग्रूमिंग बिहेवियर प्रदर्शित कर रहा है जिस समय, उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा कि आ, हम कॉकरोच को के एंटीना को लेंगे, उसके एंटीना पर ब्रश से एक थोड़ी सी ग्लिसरीन उस पर स्मीयर कर देंगे। कॉकरोच के एंटीना पर हम ग्लिसरीन स्मीयर स्मीयर कर देंगे और उसके बाद कॉकरोच जो है वो एक डिस्टिंक्ट सीक्वेंस ऑफ मूवमेंट्स प्रदर्शित करेगा और उसमें एंटीनल ग्रूमिंग करेगा।
कॉकरोच अपने एंटीने को अपने मुँह के पास लेके आते हैं, मुँह तक लेके आते हैं और उसको अपने मुँह से साफ करते हैं। इस प्रोसेस में एक लूप जैसा बन जाता है एंटीना का। इस प्रोसेस को कॉकरोचेस बार-बार रिपीट करते हैं जब तक कि एंटीना फुल्ली क्लीन ना हो जाए। अब इसका मतलब ये हुआ कि कॉकरोच अपने एंटीना को इसलिए ग्रूम करते हैं क्योंकि उनके एंटीना के ऊपर कुछ सेंसरी स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं जिन्हें हम ऑल्फैक्टरी सेंसिले कहते हैं, और आ, उसकी वजह से वो सूंघ सकता है, स्मेल कर सकता है। तो ऑल्फैक्टरी सेंस को सही रखने के लिए कॉकरोच अपनी ग्रूमिंग करता रहता है। यहाँ पर एक वीडियो है मेरे पास में, अगर हम इसको देखना चाहें तो। हम्म, नहीं ओपन होता बेटो। आ, बच्चों ये वाला आ, जो आ, लिंक है ये ओपन नहीं हो रहा है यहाँ पे। आ, मैं नेक्स्ट एक और है मेरे पास, ट्राई करते हैं अगर ये ओपन हो जाए तो। ये भी नहीं हो रहा है। ओके, तो कोई बात नहीं, आप आ, ये इमेज देख लीजिए और ये लिंक्स मैंने दिए हुए हैं, इनको आप अलग से कॉपी करके और फिर आप इनको देख सकते हैं। आप यूट्यूब में ये लिंक्स जाके, यूट्यूब चैनल पे जाके ये लिंक खोलिए इसको और आप, आपको दिख जाएगा यूट्यूब पे जाके। ओके, अब आ जाइए ये लूप फॉर्मेशन कैसे होती है। Antennal Grooming Behaviour के समय कॉकरोच में लूप फॉर्मेशन, ये देखिए कैसे ये अपने मुंह के पास लेके आता है कॉकरोच इसको, एंटीना को। ये बेस है एंटीना का, थोड़ा थिकन्ड होता है और यहाँ पर ये इसका एंटीना का टिप है जो कि पतला होता है, तो ये लैसो लाइक कहलाता है, लंबा है, क्वाइट लॉन्ग एंटीना है कॉकरोच का। और ये इस एंटीना को अपने मुंह के पास लेके आता है और धीरे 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 ये इसके मुंह में से ये मतलब इसको क्लीन करता चला जाता है। ये प्रोसेस ये जब तक करता रहता है, बार बार लूप फॉर्मेशन होता है और ये प्रोसेस को बार बार रिपीट करता है कॉकरोच जब तक कि इसके एंटीना के ऊपर जो आपने ग्लिसरीन स्मीयर किया है वो निकल ना जाए। ठीक है, तो ये सिंपल सा एक्सपेरिमेंट है और एनिमल बिहेवियर को, एनिमल की Antennal Grooming Behaviour को प्रदर्शित कर रहा है। तो this is all in this experiment. Thank you so much for listening to me. Thank you.